नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel Indian Khabarchi पर। दोस्तों, हमारे चैनल पर आपको एक सेक्शन मिलेगा इंडियन रोजगार। इंडियन रोजगार के अंदर हम जो है जो भी नई वैकेंसी आती है हम उसको एक्सप्लेन करते हैं और किस तरह से आप अप्लाई करते हैं उस तरह की वीडियो हम जो है उसमें बताते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel Indian Khabarchi पर। दोस्तों, हमारे चैनल पर आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी इंडियन रोजगार, वो एक सेक्शन है। उस सेक्शन के अंदर आपको जो भी लेटेस्ट वैकेंसी होती है हम उसके बारे में उसके नोटिफिकेशन को एक्सप्लेन करते हैं और ये भी बताने की कोशिश करते हैं कि आपको किस तरह से अप्लाई करना है। आज की इस वीडियो में मैं आपको जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया है उत्तर प्रदेश के अंदर सीएचओ का आया है, है ना, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर का। तो उत्तर प्रदेश के अंदर जो कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर हैं इसमें सात हजार चार सौ, सात हजार चार सौ जो है वैकेंसी है और ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर ये वैकेंसी है। तो आज की इस वीडियो में मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगा इस नोटिफिकेशन को और आपको समझाऊंगा कि आप इस मतलब इस इसके अंदर कौन एलिजिबल है, इसकी लास्ट डेट क्या है, कितने पैसे आपको मिलेंगे, ये सारी डिटेल जो है मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। किस तरह का पेपर का पैटर्न होगा, कितने सेक्शन होंगे, कितने क्वेश्चंस होंगे, ये सारी बातें जो है मैं अभी आपको एक्सप्लेन करूंगा इसी वीडियो के अंदर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। <clears throat> सबसे पहले आपको ये समझना है कि ये जो है कोरिजेंडम है। कोरिजेंडम का मतलब है, इसका मतलब ये हुआ कि इससे पहले कभी कभी ना कभी कोई नोटिफिकेशन आया था, अब उस उस नोटिफिकेशन में चेंजेस कर दिए गए हैं। ठीक है, तो अमेंडमेंट या कोरिजेंडम आप बोल सकते हो। तो जो पहले नोटिफिकेशन आया था वो कब आया था? आपका जनवरी दो हज़ार चौबीस में आया था। इसमें हम देख लेंगे डिटेल में। अब उसके अंदर क्या किया, कुछ चेंजेस कर दिए हैं, ये अमेंडमेंट आया है। यहां पर आप देख सकते हैं जो इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो भरने की जो डेट है वो स्टार्ट हो चुकी है अट्ठाईस दस दो हजार चौबीस से, लास्ट डेट है सत्रह ग्यारह दो हजार चौबीस। ठीक है जी। इसके बाद आगे बात करें तो ये जो है the national health mission के अंडर में ये जो है वैकेंसी निकली है। इसमें सात हजार चार सौ कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी है, किसकी? कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की। ठीक है, आ, आगे बात करेंगे इसमें। और इसमें जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट होंगे वो सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के थ्रू होंगे। जो लोग कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में सक्सेसफुल उसे पास कर लेंगे उसके बाद उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस के लिए बुलाया जाएगा। डीवीपी मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस। ठीक है, और यहाँ पर मैंने बता दिया आपको सात हजार चार सौ कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसीज हैं। ध्यान रखिएगा ये कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसीज हैं, आप सोचो कि भाई ये फुल टाइम जॉब है, नहीं, फुल टाइम जॉब नहीं है। इसमें वैकेंसी का अगर डिटेल देखें तो अनरिजर्व में दो हजार नौ सौ साठ वैकेंसी, ईडब्ल्यूएस में सात सौ चालीस, ओबीसी में उन्नीस सौ अट्ठानवे, शेड्यूल कास्ट में 1555 और एसटी में 148, टोटल हो गई 7401। तो 7401 यानी कि 7400 प्लस कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी। इसमें हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है, ध्यान रखिएगा। वुमेन के लिए जो है चौदह आठ सौ, एक हजार चार सौ अस्सी, पी डब्ल्यू डी है ना, जो फिजिकली चैलेंज लोग हैं, दिव्यांग हैं, उनके लिए दो सौ छियानवे, एक्स सर्विसमैन के लिए 370 और डिपेंडेंट ऑफ फ्रीडम फाइटर जो है उनके लिए 148। ये पूरी वैकेंसीज यहाँ पर दी गई हैं। आगे मैं आपको बताऊंगा कि इसमें डिस्ट्रिक्ट वाइज भी वैकेंसीज को क्लासीफाई किया गया है, मतलब किस उत्तर प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट में कितनी वैकेंसी है वो भी हम सारी बातें देखेंगे। यहां पर आपको याद रखना है कि भाई जब भी आप इस फॉर्म को भरेंगे तो आपके पास वैलिड ईमेल आईडी होना चाहिए और आपका एक मोबाइल नंबर होना चाहिए जो चलता हुआ होना चाहिए, ठीक है। रिचार्ज करके रखना उसको, अदरवाइज कोई ओटीपी आएगा कुछ आएगा तो आपको पता नहीं चलेगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए, जैसा कि मैंने बोला अभी कि ये पहले किसी एडवर्टीजमेंट का अमेंडमेंट है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले जो विज्ञापन संख्या जो थी ये थी और दिनांक कितनी थी 25/1/2024, यानी कि जनवरी 2024 में ये नोटिफिकेशन आया था और उस दौरान जो नोटिफिकेशन आया था उसमें अब कुछ चेंजेस कर दिए गए हैं, मतलब इतना लेट जागे हैं ये जनवरी और अब क्या है दूसरा जो है नवंबर आ गया है भाई, देखो 10 महीने का गैप है, बहुत बुरी बात। चलो कोई बात नहीं। इसमें अब देखो ये वैकेंसी जो है <clears throat> इसमें यहाँ पर ये बोला है जिन लोगों ने इस समय आवेदन कर लिया था उन्हें अब जो है दोबारा से आवेदन करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर लिखा है अभ्यर्थियों को पुनः आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। जिन्होंने इस नोटिफिकेशन के अंदर ऑलरेडी अप्लाई कर दिया था अब उनको दोबारा से यहाँ अप्लाई करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। हमने इसको जहां देखने की कोशिश करी इस एडवर्टीजमेंट को, हमें तो मिला नहीं। अगर किसी के पास ये एडवर्टीजमेंट है तो हमें व्हाट्सएप कर सकता है, हमें हम जो है हमें दे सकता है, बता सकता है कि ये पुराना नोटिफिकेशन हमने काफी सर्च किया पर मिला नहीं। चलो खैर उसकी जरूरत भी नहीं है। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, सबसे बड़ी बात भाई कौन एलिजिबल है इसमें, कौन एलिजिबल है जिन्होंने बीएससी नर्सिंग किया है और याद रखिएगा with integrated curriculum of certificate in community health for nurses, ठीक है जी, सीसीएचएन, वो लोग एलिजिबल है जिन्होंने बीएससी नर्सिंग किया है और इंटीग्रेटेड करिकुलम ऑफ सर्टिफिकेट, उनके पास एक सर्टिफिकेट भी होगा community health for nurses. Post basic BSc कर रखी होगी, post basic BSc nursing course, और उनके पास भी सर्टिफिकेट होगा जी, ठीक है, for nurses from an Indian nursing council, state nursing council, recognised institute और university, academic year 2020 onward shall be eligible. 2020 के बाद वाले एलिजिबल है, इसका मतलब ये है 2019 वाले एलिजिबल नहीं है, ठीक है। तो for clarification, the academic year refers for integration of middle level health provider student who have undergone 4 year base BSc nursing and second year post BSc nursing in year 2019-20 और onwards pass the course successfully. 2019-20 वाले यानी कि, है ना, 2019 में उन्होंने अप्लाई किया होगा, 2019 के बाद वाले इसमें जो है अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ लिखा हुआ है 19-20 के दौरान आपने अगर इसमें जो है कोर्स में एनरोल किया था तब आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं। Candidate must be registered in UP nurses midwife council, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जो कैंडिडेट है उसको जो है यूपी नर्सेज मिडवाइफ काउंसिल के अंदर रजिस्टर करना है, उसके पास इसका सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर मान लो ऐसा कैंडिडेट है जिसके पास नहीं है तो वो इसको तुरंत अप्लाई कर दे, ठीक है। तो यहाँ लिखा हुआ है candidate who have not having registration in UP nurses midwife council but have other state nursing council, जिनके पास दूसरी स्टेट का है, मान लो किसी के पास राजस्थान का है, किसी के पास महाराष्ट्र का है, वो इसमें अप्लाई करना चाहता है, तो वो क्या करेगा, will submit affidavit, वो एक एफिडेविट सबमिट करेगा नॉन जुडिशियल स्टैम्प पेपर पर, ठीक है जी। कितने रुपए का होगा वो, सौ रुपए का होगा। At the time of DVP, कब करना है उसको ये जमा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस के दौरान उसे ये एफिडेविट सबमिट करना पड़ेगा। और क्या करना पड़ेगा, he has to, he और she must submit her registration certificate of UP nurses and midwife council within 90 days. उसे अपने 90 दिन के अंदर जो है फटाफट 90 दिन के अंदर अंदर जो है जो यूपी का नर्सेज एंड मिडवाइफ काउंसिल का जो सर्टिफिकेट है, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, वो जमा करना पड़ेगा। ये सब होगा जब, जब आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी डीवीपी के दौरान, उसके बाद होगा ये, ठीक है। जिनके पास है उनको तो जरूरत है ही नहीं, उसमें कोई इश्यू नहीं है, ठीक है जी। Candidate who have not having registration in UP Nurses Midwife Council are joining on the basis of other state joining as CHO shall purely be provisional after submission registration certificate. ये बोल रहे हैं कि भाई ये मैंडेटरी है, ये ध्यान रखना। अगर आपके पास नहीं है और आपको जो इन्होंने दे दिया, मतलब ज्वाइनिंग दे दी, तो वो ज्वाइनिंग जो है ना प्रोविजनल ही होगी। जब तक आप ये सर्टिफिकेट नहीं देंगे तो ये कैंसिल कर सकते हैं, तो ये सर्टिफिकेट मैंडेटरी है। If the candidate fails to produce UP Nurses and Midwife Council registration certificate within 90 days of provisional joining, तो आपका जो कैंडिडेचर है उसको क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, ठीक है। और और क्या होगा, आपसे इसमें एक श्योरिटी बॉन्ड भरवाया जाएगा ढाई लाख का, आपको वो ढाई लाख रुपए भी जमा करने पड़ेंगे। तो इसका मतलब ये ध्यान रखना है, जब आप इस फॉर्म को भरेंगे तो आपके पास यूपी के अंदर जो नर्सेज और मिडवाइफ काउंसिल का जो रजिस्ट्रेशन है वो होना चाहिए, ठीक है जी। इसके बाद बात करते हैं candidate who are working as CHO in Uttar Pradesh are not eligible to apply. ये भी ध्यान रखिएगा, जो सीएचओ है वो, जो सीएचओ मतलब क्या है भाई, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर, जिसकी ये जो है वैकेंसी निकली है। अगर जो ऑलरेडी काम कर रहे हैं वो एलिजिबल नहीं है, ध्यान रखना, दोबारा नहीं भरना है।
Honorarium and performance based incentive, यानी कि पेमेंट की बात हो रही है, आपको कितनी पेमेंट मिलेगी। तो ध्यान रखा, ध्यान रखना है आपको पच्चीस हजार रुपए पर मंथ जो है पूरा ऑनोरेरियम जो है आपको मिलेगा और दस हजार रुपए आपका जो है ये परफॉर्मेंस बेस्ड इंसेंटिव होगा। ठीक है, अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी होगी तब आपको जो है दस हजार रुपए मिलेंगे, तो लगभग आपको जो है पैंतीस हजार रुपए पर मंथ मिलने वाले हैं। इसके बाद श्योरिटी बॉन्ड आपको भरना है, जैसा कि मैंने बताया ढाई लाख का होगा और ये तीन साल का बॉन्ड है, ध्यान रखना। तो तीन साल का ये बॉन्ड है at sub health centre level arm in Uttar Pradesh. ये आपको ये समझना है कि इसमें तीन साल का बॉन्ड है। इस तीन साल का बॉन्ड का मतलब अब ये कतई नहीं है कि आपको जो कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी है वो तीन साल की है, नहीं। यहां पर ऐसा मत समझ लीजिएगा तीन साल का बॉन्ड है तो आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो तीन साल का है, नहीं। आपका कॉन्ट्रैक्ट ये हर ये एक साल का होगा और ये हर साल रिन्यू होगा आपकी परफॉर्मेंस के बेसिस पर, तो डिपार्टमेंट जो है डिसाइड करेगा, ठीक है। लेकिन ये बॉन्ड अगर आप कहीं भी बीच में अगर ब्रेक करते हो तो आपको ढाई लाख रुपए देने पड़ेंगे, तीन साल का बॉन्ड रहेगा। अब जो एज लिमिट की बात आती है, एज लिमिट के लिए क्या डिसाइड किया हुआ है इन्होंने, जो लास्ट डेट है ऑनलाइन सबमिशन का यानी कि सत्रह नवंबर, वो कट ऑफ डेट है। उस डेट से तक ही, उस डेट को ही आपकी जो एज लिमिट है उसको माना गया है, ठीक है जी। तो एज लिमिट कितनी है जी, इक्कीस से चालीस साल के लोग जो है उसको भर सकते हैं, यहाँ पर आपको ये पता चल गया। अपर एज लिमिट क्या है, जो रिलैक्स्ड अपर एज लिमिट वो किसके लिए है, पांच साल जो है ओबीसी के लिए, पंद्रह साल पर्सन विद विद डिसेबिलिटी और पांच साल non creamy layer S C S T, अच्छा इनके लिए सबके लिए है ये। तीन साल का जो पीरियड है वो किसके लिए है, army officer, ex army, ex ex serviceman के लिए है। Candidate claiming reservation age relaxation in more than one category will be entitled to only one concession, whichever is more beneficial to them. मान लो कोई आ, कोई एक्स ऑफिसर है वो शेड्यूल कास्ट से है, है ना, कोई एक्स एक्स आर्मी ऑफिसर है वो शेड्यूल कास्ट से भी है, तो इसमें से जिसमें ज्यादा फायदा होगा वो उसको मिलेगा। कोई ऐसा भी हो सकता है कोई पर्सन जो है डिसेबिलिटी वाला है, दिव्यांग है और एससी भी है, तो जो मैक्सिमम बेनिफिट होगा वो मिलेगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि दोनों को मिला करके दे देंगे। यहाँ पर रिजर्वेशन की बात हो रही है मोटे मोटे तौर पर, तो मैं आपको ये बता देता हूं, रिजर्वेशन अगर आपको चाहिए तो आपके पास यूपी का डोमिसाइल होना चाहिए। अगर आप किसी दूसरे स्टेट से भर रहे हैं तो आपका जो आपको जो है ये अनरिजर्व कैटेगरी में ही भरना पड़ेगा। ये मोटे मोटे तौर पर आप समझ लीजिए बहुत ही अच्छे से। तो आपके पास जो सर्टिफिकेट होना चाहिए वो you, UP का होना चाहिए, ठीक है जी। कैंडिडेट जो डोमिसाइल है वो किसका होना चाहिए, यूपी का होना चाहिए।
और एक और बात, in case of female candidates caste certificate is issued from the father side. कोई फीमेल कैंडिडेट है तो उसका जो कास्ट सर्टिफिकेट होगा जो उसके फादर के साइड से आएगा वो एप्लीकेबल होगा। कई बार क्या होता है, कुछ फीमेल हैं, महिलाएं हैं जिनकी शादी हो जाती है और वो अपना कास्ट सर्टिफिकेट कब बनवाती है, अपने पति के बेसिस पर बनवा लेती हैं, तो उनके लिए वो एलिजिबल वो एलिजिबल नहीं है, ध्यान रखना। तो उनको जो फादर की साइड से जो सर्टिफिकेट मिलेगा वो काम करेगा। जैसा कि मैंने पहले ही बता दिया, domicile certificate of Uttar Pradesh is mandatory अगर आपको रिजर्वेशन चाहिए। अदरवाइज इसमें क्या है, जनरल एज ए जनरल आपको भरना पड़ेगा, अनरिजर्व में भरना पड़ेगा। एप्लीकेशन फीस क्या है, नील है, यहाँ पर लिखा है एप्लीकेशन फीस नहीं है इसमें। सबसे important Covid experience weightage criteria. अगर आप आपने मान लो छह महीने या एक साल के लिए जब कोविड आया था 2020-21 में जब कोविड आया था, उस दौरान अगर मान लो आपने अपनी अपनी सेवाएं दी हैं, आप कहीं पर जॉब करी, आपने कुछ एक्टिव एंगेजमेंट था आपका हॉस्पिटल के अंदर, है ना, किसी भी तरह से, और आपके पास वो सर्टिफिकेट है, तो आपको मार्क्स में जो है बेनिफिट मिलेगा। अगर आपने छह महीने का आपके पास जो है एक्टिव एंगेजमेंट है और उसमें आपके पास सर्टिफिकेट है तो पांच नंबर का आपको फायदा मिलने वाला है। दस मार्क्स का उनको मिलेगा जो एक साल के लिए है। और who have completed one year and six month, जिन्हें जिनके पास डेढ़ साल का है उनको पंद्रह मार्क्स का बेनिफिट मिलेगा। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने कोविड के दौरान कुछ एक्टिव एंगेजमेंट था आपका हॉस्पिटल्स के अंदर किसी भी तरह का, तो यहाँ देखिए लिखा भी है management as outsourced, temporary, HR, contractual and work at public health facility. ठीक है, जो पब्लिक हेल्थ फैसिलिटी है उसमें चाहे वो टेम्पररी हो, आउटसोर्स हो, कॉन्ट्रेक्चुअल हो, किसी भी तरह से अगर वो सर्टिफिकेट है तो आपको जो है इसमें फायदा मिलेगा जब आप टेस्ट देंगे, computer based test. Minimum qualifying marks shall be as follows. मतलब इसमें आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो आपका सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, उसमें आपके कम से कम 33 मार्क्स आने चाहिए अनरिजर्व कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस में आउट ऑफ 100, 100 में से, है ना। और 30 मार्क्स आने चाहिए 100 में से ओबीसी वालों के लिए जो नॉन क्रीमी लेयर है, और 24 मार्क्स यानी कि 24 नंबर आपके 100 में से आने ही चाहिए, तब आप एलिजिबल होंगे। तो अगर आपको जो कोविड वाला सर्टिफिकेट का एक्सपीरियंस लेना है तो पहले इनको भी जो है आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा। अब ऐसा नहीं है कि मान लो कोई एससी का कैंडिडेट है, उसके 20 नंबर आए और फिर वहां और उसने कोविड के दौरान काम किया है डेढ़ साल, तो उसके जो है 15 नंबर यहाँ जुड़ गए, तो ये हो गया 35, तो वो एलिजिबल हो गया। नहीं, वो एलिजिबल नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। जो आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है उसमें आपको 24 नंबर तो लाने ही लाने हैं, उसके बाद ही ये वाले मार्क्स जो है ऐड होंगे। ठीक है जी, तो देखो यहाँ पर लिखा भी है, if any unreserved candidate obtain greater than or equal to, uh, 33 marks then only she or he shall be eligible for additional percentage marks। उसके एडिशनल मार्क्स तभी ऐड होंगे जब वो मिनिमम को क्वालिफाई करेगा, ये आपको समझना है। For availing Covid experience certificate, यहाँ पर जो कि मैंने अभी बताया था कोविड एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट के लिए अगर आपको क्या करना है, आ, इसका फायदा लेना है, तो यहाँ पर देखिए लिखा है candidate who have already obtained QR based Covid experience certificate. कुछ ऐसे कैंडिडेट है जिनके पास क्यूआर, ये ध्यान रखिएगा अगर कोविड का एक्सपीरियंस लेना तो क्यूआर बेस्ड होना चाहिए, वो आपका हैंड रिटर्न टाइप नहीं होना चाहिए, क्यूआर बेस्ड, उस क्यूआर को कोड कर स्कैन करके ताकि उस सर्टिफिकेट को कोई भी देख सकता है, है ना। तो जिनके पास ये है उनको अप्लाई, वो, वो क्या करेंगे, जब इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन भरेंगे सीएचओ के लिए तो वहां उस सर्टिफिकेट को अपलोड करेंगे। लेकिन कुछ ऐसे कैंडिडेट भी हैं जिनके पास हो सकता है ये ना हो, अभी जो है फॉर्म भर रहा हो, सीएचओ के लिए अप्लाई कर रहा हो, लेकिन ये ना हो, तो उनको जो है फटाफट जो है इसको अप्लाई कर लेना है और ये चाहिए। देखो यहाँ लिखा है candidate who do not have QR based COVID certificate are being advised to apply at least 7 days prior to last date of submission of online application. जो ऑनलाइन एप्लीकेशन की लास्ट डेट है 17 तारीख है, 17 नवंबर है, तो आपको फटाफट इसको जो अप्लाई कर लेना है, ठीक है। लगभग लगभग 8 तारीख, 7 तारीख, 6 तारीख, उससे पहले पहले इसको अप्लाई कर लो। QR based COVID experience certificate issued on prescribed proforma as per annexure, ये सारे फॉर्मेट दिए गए हैं जो मैं अभी आपको इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर जी भाई साहब ये बताया गया है कि आपको जो है ये फ्रॉड नहीं करना है, मतलब आपका जो, जो भी आप एक्सपीरियंस देंगे वो सारी चीजें जो डिटेल है वो सही देंगे, है ना। Instruction for filling online application form, online application form को जब इंस्ट्रक्ट करेंगे तो भाई देखो आपका नाम सही होना चाहिए, डेट ऑफ बर्थ सही होनी चाहिए, आपके डॉक्यूमेंट सही होने चाहिए, कोई फर्जीवाड़ा नहीं करना है, वो आपको देखना है। यहाँ पर कुछ ऐसा पढ़ने की जरूरत नहीं है। प्लीज नोट the reference और cut off date for age shall be last date of online, ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कट ऑफ के लिए। सिलेक्शन प्रोसेस बहुत ही इंपॉर्टेंट कि भाई इसमें सिलेक्शन कैसे होगा, इसमें कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, इसमें दो फेज में होगा। देखो फेज वन में कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, फेज टू में आपका डीवीपी होगा। अब इंटरव्यू नहीं होगा इसमें कोई, बस डीवीपी होगा, उसके बाद जो है मेरिट बन के आ जाएगी, मेरिट लिस्ट बन जाएगी। तो जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा उसमें क्या होगा वो भी हम देखेंगे। कैंडिडेट बिलोंगिंग टू दिस, ठीक है, यहाँ पर सारी चीजें। In case of unsuccessful DVP candidate of candidature और कैंडिडेट शैल बी स्टैंड कैंसिल। अगर कि कोई डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस में फेल हो जाता है तो उसका कैंडिडेचर फेल हो जाएगा, मतलब वो नहीं रहेगा, है ना, उसको कैंसिल कर देंगे। टेस्ट सिटीज कौन सी है भाई? टेस्ट सिटीज जो है यूपी के अंदर ही होंगी, जो भी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ठीक है, मेजर सिटी होंगी यूपी की।
कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में आ गए हैं, यहाँ पर आपको 100 मार्क्स का पेपर होगा और 100 ही क्वेश्चन होंगे, क्योंकि हर क्वेश्चन के एक मार्क्स होंगे। तो सेक्शन वन होगा 80 मार्क्स का, सेक्शन टू होगा 20 मार्क्स का। सेक्शन वन जो है जिसमें आप professional knowledge, discipline, domain related knowledge, यानी कि जो आपने बीएससी नर्सिंग में किया है उसके बेसिस पर ये जो है आपका पेपर होगा। और 20 मार्क्स का जो है general awareness, general aptitude, reasoning, ये सब होने वाला है। कंप्यूटर, बेसिक कंप्यूटर नॉलेज, ये सारी चीजें जो है मिलेंगी। एमसीक्यू बेस्ड होगा, एक मार्क्स का होगा, इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, सबसे अच्छी बात है, है ना। पर फिर भी तुक्के नहीं मारने, पढ़ाई करनी है। तो no marks will be awarded for unattempted question, unattempted के लिए कोई क्वेश्चन के लिए कोई मार्क्स नहीं दिया जाएगा, तो इसलिए अटेम्प्ट तो कर लेना क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं है। इसमें हिंदी वर्जन और इंग्लिश वर्जन दोनों में पेपर आएगा, लेकिन ध्यान रखिएगा इंग्लिश वर्जन को वैलिड और फाइनल माना जाएगा अगर हिंदी में कहीं पर कोई मिस्टेक होती है। नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस इसमें दिया हुआ है, उसकी जरूरत आपको नहीं है, ज्यादा डिटेल हो जाएगी। और यहाँ पर जो है मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स, ये हमने पहले भी पढ़ लिया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, टाई ब्रेकिंग क्राइटेरिया। अगर मान लो दो कैंडिडेट हैं जिनके मार्क्स इक्वल आ गए तो कैसे जो है ये डिसाइड होगा कि भाई किसको लेना है, है ना। Candidate achieve higher marks in discipline part one, section one will be placed higher in the merit. किस मान लो दो कैंडिडेट जो मेरिट मेरिट में आए वो दो के मार्क्स सेम आ गए, तो फिर किसको लेंगे, जिसके सेक्शन वन में सबसे ज्यादा नंबर थे उसको ले लेंगे, ठीक है। इसके बाद अगर कोई ऐसा कैंडिडेट है जिसके जिसके जो है ना सेक्शन वन में भी सेम आ गए, कोई ऐसा कैंडिडेट है वो हायर भी और सेक्शन वन में भी सेम आ गए, तो फिर ये कैसे देख लेंगे, डेट ऑफ बर्थ से देख लेंगे, जिसकी डेट ऑफ बर्थ ज्यादा उसको जो है प्रीफर कर लेंगे। कोई ऐसा कैंडिडेट है कि भाई किसकी डेट ऑफ बर्थ भी सेम हो गई, सेक्शन वन भी सेम हो गया, तो फिर ये कैसे कर लेंगे, अल्फाबेटिकल ऑर्डर से ले लेंगे, मतलब जिसका नाम ए ए से शुरू हो रहा है उसको पहले ले लेंगे, किसी का वी से शुरू होगा उसको बाद में लेंगे, उसको नहीं लेंगे, है ना। तो इस तरह से मेरिट बन रही होगी, ध्यान रखना है। तो यहाँ पर ये सारी चीजें लिखी हैं। लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट क्या क्या है जी, फोटोग्राफ है, सिग्नेचर आपको करने हैं, मार्कशीट होनी चाहिए आपके पास, इंटरमीडिएट हाई स्कूल की, इंटरमीडिएट की, all marksheet of BSc nursing और पोस्ट बीएससी नर्सिंग के जो है मार्कशीट होनी चाहिए। ये सारे डॉक्यूमेंट आपके पास, सर्टिफिकेट होना चाहिए, certificate issued by concern university है ना, ये जो है हमने बताया ही है, इंटीग्रेटेड जो कोर्स है आपका उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए, कैटेगरी सर्टिफिकेट होना चाहिए, वैलिड फोटो आईडी है जैसे कि आधार कार्ड या पैन कार्ड ये होना चाहिए, एड्रेस प्रूफ भी होना चाहिए, यूपी नर्सेज और मिडवाइफ काउंसिल रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये होना चाहिए जब आप फॉर्म भर रहे होंगे तो ये चाहिए, है ना। डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है, कोई पीडब्ल्यू डी कैंडिडेट है तो उसके लिए जो है वो होना चाहिए डॉक्यूमेंट उसका, all document should be clearly visible, ठीक है।
सबसे बड़ी बात डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंसेस। आप सोच रहे होगे जी हमारा, हम जो है आगरा के हैं तो हमें आगरा की डिस्ट्रिक्ट मिल जाए, ऐसा नहीं है। आपको जो है इसमें 75 डिस्ट्रिक्ट का प्रेफरेंसेस दिया गया है। ऑनलाइन प्रोसेस जब आप करोगे, इसको ऑनलाइन भरोगे तो आपको सारी की सारी डिस्ट्रिक्ट जो है सिलेक्ट करनी है। ऐसा नहीं है कि आपने 70 में 75 में से 70 दे दी, नहीं, आपको 75 की 75 ही सिलेक्ट करनी है, अदरवाइज आपका फॉर्म नहीं भरा जाएगा, ठीक है। और डिस्ट्रिक्ट एलोकेशन क्या है, देखो यहाँ लिखा भी है, ये मैंडेटरी है। अब डिस्ट्रिक्ट एलोकेशन क्या है, जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, जो दिव्यांग स्टूडेंट होंगे, कैंडिडेट होंगे, उनको पहले प्रीफर किया जाएगा, उसके बाद बाकी को। इसके बाद यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन, इसकी जरूरत नहीं है, ठीक है। हाँ, यहाँ पर एक और बात जो सबसे इंपॉर्टेंट है, the appointment will be purely on contractual basis, ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर है, may be renewable for next financial year subject to satisfactory performance. आपका जो कॉन्ट्रैक्ट होगा ये नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर पर जो है रिव्यू बेसिकली रिन्यू होगा और ये आपकी परफॉर्मेंस के बेसिस पर होगा। और ठीक है, subject to the approval from the government of India, government of India से अप्रूवल आएगा तब आपको जो है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर ये नौकरी मिलेगी। बाकी तो सारी डिटेल है ही इसमें, आ, जो मैंडेटरी वाली फील्ड है। एक और चीज, जैसे no T A D A will be paid to the candidate appearing in CBT. अगर आप सीबीटी के लिए जाते हैं, मान लो आप रहते हैं आप रहते हैं गाजियाबाद में, पहुंच गए मेरठ, तो आप सोच रहे हो कि भाई जो बस का किराया है या ट्रेन का किराया है वो मिल जाए, तो वो नहीं मिलने वाला है, ठीक है। और सिलेक्शन प्रोसेस, अपॉइंटमेंट, ठीक है। बाकी तो general instruction for filling up form, ये वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर जाकर के आप जो है फॉर्म को भर सकते हैं। सारी चीजें जो है ईमेल पर ही होंगी, ध्यान रखिएगा, कोई भी पोस्ट के थ्रू नहीं होगा। भाई आपको अगर मान लो ज्वाइनिंग ऑर्डर, ज्वाइनिंग लेटर आ रहा है तो वो ईमेल पर ही आ जाएगा। और तो क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ इसको पढ़ लेते हैं। अप्लाई ओनली ऑनलाइन सबमिशन जो है आपको करना है, ऑफलाइन सबमिशन नहीं है। श्योरिटी बॉन्ड ढाई लाख का होगा जो कि तीन साल के लिए होगा, और ये सौ रुपए के स्टैम्प पेपर पर देना है। All dispute will be subject to Lucknow jurisdiction of Lucknow, कुछ भी इशू होता है तो लखनऊ के जुरिस्डिक्शन में होगा। बस ये है। तो यहाँ पर ये जो है हमने एक्सप्लेन करा इसको। अब इसके एनेक्सर देख लेते हैं ताकि आपको ये पता चल जाए किस तरह का फॉर्मेट आपको देखना है। डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसीज यहाँ पर जो है डिटेल में दी गई हैं, आप देख सकते हो। आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट में आते हो उसी डिस्ट्रिक्ट के हिसाब से आप वैकेंसीज देख सकते हो। तो 75 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, ध्यान रखिएगा जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे तो आपको सारी की सारी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है। इसके बाद अगर हम यहाँ देखें तो बॉन्ड का जो श्योरिटी बॉन्ड है, सौ रुपए का जो स्टैम्प पेपर है उस पर ये कहानी लिखनी है, सौ रुपए के जुडिशियल स्टैम्प पेपर पे, और जो है ये जो है आपका इस फॉर्म, इस श्योरिटी बॉन्ड को भरना है। ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस के दौरान के बाद भरना है बेसिकली। इसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट का ये फॉर्मेट है भाई, यूपी के जो कास्ट सर्टिफिकेट है ये फॉर्मेट दिए गए हैं बेसिकली इसके अंदर।
ये ईडब्ल्यूएस का फॉर्मेट है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में अगर कोई जो है बेनिफिट लेना चाहता है। और ये कोविड एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट, ये ब्लैक एंड व्हाइट है, इसके बाद जो है कलर है, यहाँ पर ये देख सकते हैं अनुभव प्रमाण पत्र। तो ये देखो ये क्यूआर बेस्ड है, क्यूआर बेस्ड ही आपका जो है कोविड सर्टिफिकेट होना चाहिए, हाथ वाला नहीं होना चाहिए, ठीक है। और स्कोर नॉर्मलाइजेशन, ये स्कोर नॉर्मलाइजेशन का पूरा प्रोसेस है, इसकी आपको जरूरत बिल्कुल नहीं है, क्योंकि अगर आपने टेंथ में मैथ पढ़ी है, वहां पर mean, median, mode, standard deviation, वो जो है यहाँ पर फॉर्मूले लगाए गए हैं, उसकी आपको जरूरत नहीं है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये पूरा प्रोसेस समझ में आया। ये कॉलेज के लेटर हेड पर आपका जो सर्टिफिकेट होगा, जो कि हम बोले है ना, BSc nursing, post BSc nursing course with integration of middle level health provider, है ना, प्रोवाइड कोर्स, तो वो जो सर्टिफिकेट है उसका जो फॉर्मेट है यहाँ पर ये दिया हुआ है। तो उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो के अंदर सारी चीजें जो है अच्छे से समझ में आई। अगर आपको इसमें कोई भी डाउट है तो आप क्या कर सकते हो, आपके पास एक ऑप्शन है, आप हमारी जो है इस वीडियो में जाना और जो है कमेंट करके बताना कि भाई अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। कोई चीज ऐसी है जो आपको नहीं समझ में आई, कहीं पर आप अटक रहे हो, तो आप जो है हमसे पूछ सकते हैं, हम आपको जो है जवाब जरूर देंगे। तो अगर आपको वीडियो के अंदर बताई गई सारी जानकारी अच्छी लगी, सटीक लगी, मजा आ गया, तो वीडियो को लाइक करना और हमारे जो सेक्शन है, जो इंडियन रोजगार वाला सेक्शन है, उसको जो है उसको जो है वॉच करते रहना। लेटेस्ट जॉब के लिए हम वहां पर वीडियो अपलोड करते रहेंगे। तो चलिए मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, tata, take care, जय हिंद।